अब हम overdraft as per cash book से रिलेटेड बाकी क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन हमने अभी पिछली वीडियो में डिस्कस किए थे। So question number twelve moving on to question number twelve देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या कहता है। कुमार फाइंड्स कुमार उस व्यक्ति का नाम है जिसके लिए BANK RECONCILIATION STATEMENT बनाई जा रही है। Kumar finds that the bank balance shown by his cash book on इकतीस दिसंबर इज nine zero six zero zero, नब्बे हज़ार छः सौ। कुमार उस व्यक्ति का नाम, तो ऊपर हेडिंग डालेंगे BANK RECONCILIATION STATEMENT of Kumar as on इकतीस दिसंबर 2017। किसकी BANK RECONCILIATION STATEMENT है, कब बनाई जा रही है, अगर इंफॉर्मेशन अवेलेबल है तो उसको ज़रूर शो करें यहाँ पर। फिर साइन और पर्टिकुलर्स प्लस माइनस आपको पता ही है जैसे हम लिखते हैं। ओके, अब अपना क्वेश्चन शुरू करते हैं। उसने बोला है बैंक बैलेंस और वो भी credit balance as per cash book. Credit balance as per cash book मतलब overdraft as per cash book. तो बहुत बार क्वेश्चन में ओवरड्राफ्ट ना लिख के वो आपसे बोलेगा credit balance as per cash book, तो आपको पहचानना होता है। So it is overdraft as per cash book या credit balance as per cash book. तो कहाँ आना चाहिए, बैलेंस हमेशा प्लस में और ओवरड्राफ्ट हमेशा माइनस में। तो आप इस अमाउंट को माइनस में शो करेंगे। All right, second point, a cheque, bracket में लिखा हुआ है a post dated cheque for rupees one thousand has been debited in the bank column of the cash book but not presented for payment. देखिए बहुत अच्छा पॉइंट है ये। ये जितने भी हमने अभी तक पॉइंट्स पढ़े हैं वो सात आठ, उन सब पॉइंट से अलग है, उनसे हटके है, हमें इसको समझ के करना होगा। क्या कह रहा है वो, पोस्ट डेटेड चेक। देखिए आपको पता है प्रीपेड कार्ड्स होते हैं, पोस्टपेड, प्रीपेड मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, पोस्टपेड मोबाइल फ़ोन्स होते हैं। तो पोस्टपेड का मतलब होता है भविष्य में आने वाली किसी डेट का चेक। जैसे कि यदि आज एक दिसंबर है तो अगर हम किसी को चेक दें पंद्रह दिसंबर का, या फिर हमें किसी ने पंद्रह दिसंबर का कोई चेक दिया है, तो जैसे ही हमें वो पंद्रह दिसंबर का वो चेक मिला तो हमने क्या किया, हमने उसे अपनी कैश बुक के बैंक कॉलम में रिसिप्ट साइड में लिख लिया। इधर रिसिप्ट साइड में हमने इस अमाउंट को प्लस कर लिया। यहाँ पर हमने शो किया कि हमारे कैश बुक में हजार रुपये जुड़ चुके हैं, प्लस हो गए हैं। लेकिन वास्तव में हम उस चेक को पंद्रह दिसंबर तक बैंक में शो भी नहीं कर सकते, लेकर भी नहीं जा सकते। बैंक में वो पैसे कब आएंगे, पंद्रह दिसंबर के बाद। पोस्ट डेटेड का मतलब क्या होता है, चेक के ऊपर एक डेट डाली जाती है। अगर उस चेक के ऊपर मैंने पंद्रह दिसंबर डाल दी डेट, तो पंद्रह दिसंबर से पहले मेरे अकाउंट में से वो पैसे निकलेंगे नहीं, या फिर जिस व्यक्ति को वो चेक दिया है पंद्रह दिसंबर से पहले उसके अकाउंट में वो पैसे आएंगे नहीं। अब हुआ क्या, हमें किसी ने चेक दिया था पोस्ट डेटेड, भविष्य की किसी डेट का चेक, जैसे हमने मिला, हम हमें मिला, हम खुश हुए, हमने खुश होते होते बैंक कॉलम में, अपने कैश बुक के बैंक कॉलम में लिख दिया कि हज़ार रुपये हमारे पास आ गए हैं। यानी कि कैश बुक में हमने हज़ार रुपये प्लस कर दिए, लेकिन पासबुक में ये हज़ार रुपये अभी प्लस हो ही नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि ये तो भविष्य की किसी डेट का चेक है, आज का चेक तो है ही नहीं। तो हमने कैश बुक में प्लस कर लिया, लेकिन पासबुक में प्लस नहीं हुआ है। हमने कहा है सवाल जहाँ से शुरू होगा, दूसरी बुक जैसा कर रही है हमें वैसा करना है। पासबुक में अगर प्लस किया है तो हम भी प्लस करेंगे, पासबुक ने माइनस किया है तो हम भी माइनस करेंगे, पासबुक ने अगर माइनस नहीं किया है तो हम भी माइनस नहीं करेंगे, और पासबुक ने प्लस नहीं किया है तो हम भी प्लस नहीं करेंगे। तो हमने प्लस कर दिया है, इसको ठीक करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इसको माइनस। स्टेटमेंट क्या बनेगी, जो क्वेश्चन में लिखी है कुछ कुछ वैसी ही statement. Post dated cheque debited in the cash book but not presented rupees one thousand. और क्या करेंगे हम इसको माइनस क्यों करेंगे, क्योंकि हमने कैश बुक में तो जोड़ लिया लेकिन हम पासबुक में इसे जोड़ ही नहीं सकते, क्योंकि ये भविष्य की किसी डेट का चेक है। जब वो डेट आएगी, जब हम बैंक में इस चेक को डालेंगे, तब हमारे बैंक में वो पैसा आएगा। ओके, तो ये चेक जो है ये हमारे, हमें किसी ने दिया है, हमने नहीं दिया किसी को, हमें मिला है ये चेक, लेकिन आज हम इस चेक से पैसा नहीं निकाल सकते, हमें थोड़ा सा समय लगेगा। Next point, also a cheque for rupees eight thousand drawn in favour of Manohar has not yet been presented for payment. Not yet been presented for payment. कौन सी स्टेटमेंट लगती है? Cheque issued but not presented for payment. बहुत बार इशूड की जगह ड्रॉन वर्ड भी लिखा हुआ होता है। So cheque issued but not presented for payment या cheque drawn for not presented for payment. Cash book के केस में इशूड हमेशा प्लस, तो क्या करेंगे इस एट थाउजेंड को प्लस, दोबारा से overdraft as per cash book को हमेशा minus, overdraft as per cash book का दूसरा नाम credit balance as per cash book. Post dated cheque मिला था, अभी जोड़ दिया, नहीं जोड़ सकते, क्या करेंगे इसको माइनस, और इशूड हमेशा plus. Next point, cheque totalling rupees पंद्रह सौ deposited in the bank have not yet been collected. Cheque deposited but not collected, deposited हमेशा माइनस, ये हमें पता ही है। And cheque for rupees five thousand has been dishonoured, cheque dishonour क्या करते हो उसको माइनस। तो अब हमें सारी चीजें पता चल गई। सवाल हमेशा overdraft as per cash book से शुरू होगा तो ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक पर आकर खत्म होगा। इसका आंसर निकाल के कैलकुलेट करके मुझे सेंड कीजिएगा। Last question, question number thirteen.
On 31st December, the cash book of Mittal Brothers showed an overdraft of rupees 6920. तो हमारा होगा bank reconciliation statement of Mittal Brothers as on December इकतीस दो हजार सत्रह। ऊपर नाम लिखेंगे, प्रॉपर फॉर्मेट बनाएंगे। Now first thing is that cash book shows an overdraft. तो ये क्या है? Overdraft as per cash book. Plus में आएगा या माइनस में? माइनस में। Overdraft as per cash book का दूसरा नाम credit balance as per cash book. तो हम लिखेंगे overdraft as per cash book 6920 minus वाले कॉलम में। नेक्स्ट, अब बता रहे हैं प्रॉब्लम्स क्या हुई हैं। First, debited by bank, underline the word debited. Debited by bank for rupees 200 on account of interest on overdraft. क्या है ये statement? Interest on overdraft debited by bank. क्या करेंगे हम इसको? Minus. And 50 on account of charges for collecting the bill. Charges, कोई भी चार्जेस होंगे हमेशा क्या करेंगे हम उसको? Minus. So charges for collecting the bill minus वाले कॉलम में आप उसको शो कर दोगे। Second point, cheque drawn but not encashed before 31 December. Cheque drawn लिखा हो या इशूड लिखा हो, एक ही बात होती है। So cheque issued but not presented for payment, issued हमेशा प्लस। ये हो गया हमारा third point. Bill bank has collected interest and credited in the passbook. Interest collected and credited, credited, credited हमेशा plus. So interest collected and credited plus कर देंगे। Fourth point, a bill receivable of rupees 700 previously discounted with the bank has been dishonored and debited. Dishonored word लिखा हो, डेबिटेड लिखा हो, हमेशा क्या करते हैं हम उसको? Minus. So bill receivable dishonored या डेबिटेड माइनस वाले कॉलम में हम इसको शो करेंगे। Last point, cheque paid into the bank but not collected and credited before December 31st. Check deposited but not collected or credited. Issued हमेशा प्लस, डिपॉजिटेड हमेशा माइनस। ये माइनस वाले कॉलम में अब इसको शो करेंगे। Overdraft as per cash book से सवाल शुरू होगा तो overdraft as per passbook, passbook पर आकर सवाल समाप्त होएगा। ये चारों क्वेश्चन सॉल्व करके मेरे पास भेजिएगा। Thank you.